दोस्तों अगर आपके पास भी है कोई पुराना pc यानी i5 third generation processor के साथ में कोई पुराना pc है आपके पास इस तरीके से, जो ये कि बहुत ही पुराना है, आप इसमें कोई काम नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि हार्ड ड्राइव लगी हुई है, पुराना प्रोसेसर है, मदरबोर्ड पुराना हो गया है और उसको आप अपग्रेड करना चाहते हैं, ज्यादा बजट नहीं है, आप दो तीन हजार के अंदर ही आप उसको अपग्रेड करना चाहते हैं, चाहते हैं कि बेहतर काम कर सकें, तो उसके लिए क्या बेस्ट हो सकता है उस पर हम लोग बात करेंगे, ताकि आप कम पैसे में बेहतर परफॉर्मेंस निकालने के लिए आप अपने pc को अपग्रेड कर सकें। अगर आपका i3 processor के साथ में pc है तो उसी प्रोसेसर को यूज करते हुए और क्या बेहतर कर सकते हैं, समझने के लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। ये वीडियो बहुत ही काम की होने वाली है जिन लोगों के पास पुराना pc है उन लोगों के लिए खास करके। और ये कोई सा भी जनरेशन हो उस हिसाब से आपको मदरबोर्ड बाय करना पड़ेगा। मदरबोर्ड बहुत ज्यादा जरूरी है अपग्रेड करना, वो क्यों, हम उस पर भी बात करेंगे। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक भी करें, अपने मित्रों के साथ शेयर भी करते रहें, क्योंकि इस तरीके की जो वीडियोस होती है इसकी रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा लोगों को होती है। बहुत ज्यादा लोग परेशान रहते हैं अपने pc को अपग्रेड करने के लिए। ये उन लोगों के लिए जिनका बजट बहुत कम है, pc उनका पुराना है, उनके लिए वीडियो बहुत काम की होने वाली है। इसीलिए पूरे भारत में फैला दीजिए, हर किसी के पास जाए, क्योंकि इंटीरियर इलाके में, रिमोट इलाके में लोग आज भी बहुत तंग रहते हैं क्योंकि वहां पर बजट की कमी रहती है। अभी इस वीडियो के नीचे भी लोग कमेंट करेंगे कि आप किस पर वीडियो किसको अपग्रेड करा रहे हो, ये क्या मतलब बनता है। लेकिन मेरे दोस्त, ये सब परिस्थितियों से हम गुजरे हुए हैं, इसीलिए मुझे लगता है कि ये छोटी-छोटी चीजें लोगों को बहुत राहत दे देती हैं। तो एक्चुअली इसमें करना क्या होगा, इसके लिए हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं मदरबोर्ड बदलने की जरूरत है। क्यों? उसके लिए इसलिए ज्यादा जरूरी है कि अगर आप पुराने pc को अपग्रेड कर रहे हैं तो हार्ड ड्राइव अगर रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं वही वाली, लेकिन एसएसडी में अपग्रेड करना पड़ेगा। लेकिन पुराने वाले मदरबोर्ड के साथ अगर आप एसएसडी में अपग्रेड करते हैं तो आपको साटा एसएसडी लगाना पड़ेगा, जो कि इस तरीके से आप देख सकते हैं, जिनकी स्पीड 500 एमबी पर सेकंड के आसपास होती है। इस तरीके से साटा एसएसडी में आपको अपग्रेड करना पड़ेगा। इसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम आपको जो है इंस्टॉल करना होगा, उससे प्ले करना पड़ेगा, लेकिन उसके अंदर भी उतना मजा नहीं आता है। हम लोगों ने करके देखा हुआ है, उतना मजा नहीं आता। हाँ, उससे काफी बेटर हो जाता है, लेकिन फिर भी जब हम इसको केबल वेबल के माध्यम से कनेक्ट करते हैं तो उतना बेहतर परफॉर्मेंस ये नहीं दे पाती है। जरूरी है कि आप M.2 NVMe के साथ में जो है आप उसको अपग्रेड करें, विदाउट केबल बेहतर हो सकता है। तो पुराने जितने भी मदरबोर्ड थे i3 third generation के लिए या फिर फोर्थ जनरेशन के लिए, उन सब के अंदर M.2 का व्यवस्था नहीं था। लेकिन अभी फिलहाल जो है कंसिस्टेंट ने और जेब्रोनिक्स ने दोनों का ही मदरबोर्ड आपको मिल जा रहा है, जो कि H61 है।
आप देख सकते हैं H61 इसके अंदर जो है आपको NVMe M.2 का सपोर्ट मिल जाता है, स्लॉट इसके अंदर मिल जा रहा है, इसीलिए मदरबोर्ड बहुत ही खास हो जा रहा है। डायरेक्ट जो है आप एसएसडी इस पे लगा पाएंगे, इस तरीके की M.2 की एसएसडी लगाएंगे और इसको डायरेक्ट अपग्रेड कर देंगे, कमाल का परफॉर्मेंस बढ़ेगा। कितना बढ़ेगा हम उस पर भी बात करेंगे। आइए पहले हम इस मदरबोर्ड को देखते हैं। एक्चुअली ये वीडियो जो है ये मदरबोर्ड के रिव्यू के लिए ही है, ताकि सभी लोग इसके बारे में प्रॉपर समझ सके। तो इस बॉक्स के अंदर जो है आपको ये कि साटा केबल मिलती है, ताकि अगर आपको जरूरत है साटा एसएसडी लगाना चाहते हैं तो साटा एसएसडी लगा लें, या फिर जो है आप हार्ड ड्राइव लगाना चाहते हैं तो आप हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं। ये बैक साइड का पैनल मिल जाता है और बाकी मदरबोर्ड इसके अंदर मिलता है और इसके ड्राइवर की जो है सीडी मिल जाती है। तो ड्राइवर की सीडी तो चूंकि अब हमें मुश्किल हो जाता है चलाना, क्योंकि अब हम लोगों के पास, मैक्सिमम लोगों के पास जो सीडी ड्राइव है या फिर डीवीडी ड्राइव है वो नहीं मिल पाता है, तो इसकी जरूरत पड़ सकती है, अन्यथा ऑनलाइन से आप जो है ड्राइवर इसका ले सकते हैं। बाकी मदरबोर्ड की अगर हम बात करें तो इस तरीके से मदरबोर्ड बड़ा ही शानदार जो है अपग्रेड किया है, आप यहां से देख पा रहे हैं। इसके अंदर बहुत कुछ तो नहीं, लेकिन यहां पर सबसे बड़ी बात जो है वो ये देखने को मिलती है कि यहां पर आपको जो है M.2 का स्लॉट मिल जा रहा है। बाकी जो है आप इसको एक ग्राफिक कार्ड भी इसके हिसाब से कंपेटेबल कोई ग्राफिक कार्ड लगा लेते हैं तो नॉर्मल गेमिंग भी कर सकते हैं। हम उस पर भी बात करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो वो भी होने वाली है, वो भी आने वाली है। और इसके अंदर दो स्लॉट आपको जो है मिल जाते हैं रैम के लिए और एक जो है M.2 SSD के लिए, और यहां पर जो है एक स्लॉट मिल जाता है आपको ग्राफिक कार्ड लगाने के लिए। और बाकी के पोर्ट्स की अगर हम बात करें तो यहां पर चार पोर्ट आपको यूएसबी 2.0 मिलता है, एक HDMI मिल जा रहा है, ये भी एक बहुत अच्छी बात है। उस समय के मदरबोर्ड पर HDMI नहीं हुआ करता था। पोर्ट मिल जा रहा है, VGA पोर्ट मिल जा रहा है, दोनों ही इंपॉर्टेंट पोर्ट मिल जा रहे हैं। यहां पर ऑडियो के पोर्ट मिल जाते हैं, यहां पर RJ45 और यहां पर दो और जो है आपको पोर्ट मिल रहा है। तो टोटल मिलाकर के जो बैक साइड में है छह जो है आपको यूएसबी पोर्ट देखने को मिल रहा है, एक बहुत अच्छी बात है। और खास बात जिसके लिए हम इस मदरबोर्ड की बात कर रहे हैं वो M.2 NVMe का सपोर्ट मिल रहा है। यहां पर तीन साटा पोर्ट मिल जाते हैं जिस पर जो है आप आराम से हार्ड ड्राइव लगाना चाहें, साटा एसएसडी लगाना चाहें, वो सारा कुछ लगा सकते हैं। इस मदरबोर्ड के प्राइस की बात करें तो ये कंसिस्टेंट का जो है सत्रह सौ रुपए का है, जेब्रोनिक्स भी इसी के आसपास का रहता है। दोनों का क्वालिटी बिल्कुल एक सी है। जिस वक्त आप बाय कर रहे हैं दोनों का ही मैं लिंक देने की कोशिश करूंगा। दोनों में से जो भी सस्ता हो वो आप बाय कर लीजिए। ये जरूरी नहीं कंसिस्टेंट का अच्छा है, जेब्रोनिक्स का अच्छा है, क्योंकि दोनों ही लगभग लगभग एक ही जैसे हैं। जो सस्ता मिले उसको बाय कर लीजिए। कभी कंसिस्टेंट सस्ता मिलता है जेब्रोनिक्स से, तो कभी जेब्रोनिक्स सस्ता मिलता है कंसिस्टेंट से, तो ये अक्सर देखने को मिलता है। तो इस तरीके से बाय कर सकते हैं। बाकी मेरे पास जो है कंसिस्टेंट का ही एसएसडी जो है M.2 पहले से पड़ी हुई है, जिसको हम इसके अंदर लगाएंगे। कैसे लगेगा, बिल्कुल भी सिंपल है, इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही आसान रहने वाला है। इस तरीके से जैसे बाकी के एसएसडीज लगती हैं वैसी ही लग जाएंगी। और यहां पर जो है एक स्क्रू है, इसको आपको जो है ओपन करना है।
और उसके बाद जो है यहां पर जो है आप इसको इसी पर टाइट कर देंगे। दोस्तों एक और सेटिंग का ध्यान रखेंगे, यहां पर आपको साटा एसएसडी लगाना है या फिर एनवीएमई एसएसडी लगाना है, इसके लिए आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर स्विच लगा हुआ है, क्योंकि हमने यहाँ पर एनवीएमई एसएसडी लगाया हुआ है तो ये पहले साटा पर था। एक ये स्विच है जो कि आप देख पा रहे होंगे, अगर ये इधर नीचे की तरफ रहेगा तो साटा सेलेक्ट रहेगा, ऊपर की तरफ रहेगा तो एनवीएमई सेलेक्ट रहेगा। तो हमने इसको एनवीएमई पे किया तब जाकर के ये एसएसडी लिया है। ये चीज़ आपको भी ध्यान रखना होगा। इसके अलावा जो है एक रैम भी मैंने मंगाया था, जो कि आप देख पा रहे हैं आठ जीबी का, बहुत ही सस्ता। पहले कितने महंगे हुआ करते थे, लेकिन आज के रेट में जो है बहुत ही सस्ते होंगे हैं सारे के सारे। ये आठ जीबी का रैम मात्र आठ सौ रुपये के अंदर जो है मिल गया है सोलह सौ मेगाहर्ट्ज में, और ये DDR3 है। और इस तरीके से जो है किसी भी स्लॉट में लगा दीजिए इसको, और यहां पर ये pc आपका कंप्लीट रेडी हो गया है। कोई वायर वायर का झंझट नहीं, कुछ भी नहीं, और ये कंप्लीट हो गया। रैम आपका इसी पर हो गया, स्टोरेज आपका इसी पर हो गया। बस जो है इसको प्रोसेसर लगाइए, सप्लाई दीजिए और काम खत्म। कोई भी वायर वगैरह का झंझट बहुत ही कम हो गया है बिल्कुल भी। तो इस तरीके से आप इसको अपग्रेड कर सकते हैं। तो मैंने एक्चुअली इसको जो मंगाया है, एक pc कंप्लीट मैं आपको जो है असेंबल्ड करके दिखाने वाला हूं, ताकि इसको आप प्रॉपर तरीके से समझ सकें, जो pc बहुत ही कम रेंज के अंदर होने वाला है। इस वीडियो के अंदर मैं सिर्फ मदरबोर्ड के बारे में जो है मैं बताने वाला था, जो कि बताया हूं, ताकि जिन लोगों को मदरबोर्ड बदलना हो या फिर अपग्रेड करना हो वो लोग समझ सके कि उनको किस किस चीजों की जरूरत है। तो प्रोसेसर पहले से है, आप सारा कुछ पहले से है। दो तीन हजार रुपए में अगर आप निपटना चाहते हैं तो सत्रह सौ का ये हो गया। अगर पहले से हार्ड ड्राइव आपके पास में है तो आप जो है एक सौ अट्ठाईस जीबी भी लगा सकते हैं, क्योंकि विंडोज टेन ही चलने वाला है। एक सौ अट्ठाईस जीबी में जो है आप आराम से विंडोज टेन को इंस्टॉल कीजिए और वो करीब हजार रुपए के आसपास में मिल जाएगी। तो ये करीब करीब छब्बीस सत्ताईस सौ रुपए में ही ये दोनों ही चीजें आपका हो गया। रैम आपके पास पहले से ही पड़ी है, नहीं है तो आठ सौ रुपए का और खर्चा है, आठ जीबी लगा लीजिए, बिल्कुल मजा आ जाएगा। क्योंकि आज के डेट में वैसे भी आप लोग आठ जीबी यूज कर रहे होंगे, जहां तक मेरा अनुमान है। तो इस तरीके से कंप्लीट जो है आप बस इतना लगा करके अपग्रेड कर लीजिए, बिल्कुल सस्ते में ढाई से तीन हजार में अपग्रेड हो गया। और जो परफॉर्मेंस मिलने वाला है आपको वो बहुत ही लाजवाब मिलने वाला है। अब बात यह आती है कि इसकी परफॉर्मेंस आपको देखना है। तो दोस्तों इस तरीके से जो है विंडोज टेन इंस्टॉल हो गया, बड़ा ही इजी, कुछ भी नहीं करना पड़ा, बहुत ही अच्छे तरीके से जो है ये एक्सेस कर रहा है। तो सबसे पहले मैं इसका टाइमिंग दिखा देता हूं शटडाउन होने का और स्टार्ट होने का, जो कि सबसे ज्यादा क्वेश्चन रहता है आप लोगों का। तो आइए टाइमर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। सबसे पहले स्टार्ट है तो शटडाउन देख लेते हैं कि कितनी देर में शटडाउन हो रहा है। हमने दोनों बटन को एक साथ स्टार्ट करते हैं। ये बिल्कुल मतलब ये तो पकड़ भी नहीं पाया, मुश्किल से विदिन एक से डेढ़ सेकंड के अंदर जो है ये शटडाउन पे गया है। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि स्टार्ट पर ये कितना समय ले रहा है।
इस तरीके से स्टार्ट भी हो गया, करीब करीब पाँच छह सेकंड के अंदर जो है ये स्टार्ट हो गया। कमाल का परफॉर्मेंस रहा है इसका, मतलब सोच नहीं सकते थे, क्योंकि इस पे NVMe SSD लगाने के बाद जो परफॉर्मेंस मिल रहा है इस प्राइस के अंदर, अगर आप इसको ऑफलाइन कुछ चीजें कैबिनेट ऑफलाइन ले लेते हैं तो सात साढ़े सात हजार में ये pc बिल्कुल भी कंप्लीटली जो है आपका रेडी हो जाएगा। और ऐसा परफॉर्मेंस आप सोच भी नहीं सकते हैं। बस विंडोज 10 के साथ में आपको काम करना पड़ेगा, विंडोज 10 के साथ में, लेकिन कमाल का परफॉर्मेंस है। ये एक से डेढ़ सेकंड के अंदर शटडाउन में हो रहा है और मुश्किल से पांच सेकंड के अंदर ये जो है स्टार्ट हो जा रहा है। कमाल का परफॉर्मेंस है और सारी चीजें मदरबोर्ड पे होने की वजह से ही ये ऐसा कर पा रहा है। तो एक्चुअली ये मैं पूरा pc असेंबल करने वाला हूं, उसी के लिए मैंने सारी चीजें मंगाया है। ये प्रोसेसर भी मेरे पास है, ऑलरेडी मेरे पास पहले से भी है, लेकिन ये थोड़ा सा लोअर वर्जन है। ये जो है चौंतीस सत्तर है, इसके साथ में कंप्लीट pc जो है असेंबल करूंगा और आपको बताऊंगा कि कितने में मिल रहा है, कितने में पड़ा पूरा। बहुत ही सस्ता होने वाला है, जिनका बजट कम है उनके लिए pc बहुत ही जबरदस्त होने वाला है। तो दोस्तों ये मदरबोर्ड जरूरी नहीं कंसिस्टेंट का खरीदें, जेब्रोनिक्स का मिल जाए वो खरीदें, दोनों में से जो सस्ता मिले वो आप बाय कर सकते हैं। बाकी इन सारी चीजों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं, आप अपने हिसाब से मंगा सकते हैं। वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताइए। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस को लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं अगले किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।